हमारे पस 50 वराइटी के पराठी होते हैं अगर कुछ 50 मिनिट में 3 पराठे खा लेता है तो उसे 1,000,000 रुपे का नगत ही नाम दिया जाएगा और जिंदिगी बर के लिए खाना फ्री फ्री फ्कॉस्ट हो तो हेलो दोस्तों आज हम आचुके हैं रहतक सहर हरियाना में और यहाँ पर मिलता है हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पराठा नमस्कार सर अपना क्या नाम है मेरा नाम मुकेश है यहाँ के ओनर है तपस्या प्राठा जंगसन के तो सर अपनी कितनी बरांच है यहाँ पे रहतक में हमारी दो बरांच है एक दिल्ली रोड पे IG ओपिस का सामने है और एक हमने अभी सडनली अभी बनाई है दो महीने पहले तिलियार जील के बिल्कुल सामने है सबसे पहले कब उपन किया था लगबग 15 साल पहले 15 साल पहले पुछ सर यह आईडिया मतलब कैसे आया आपके दिमाग में अब बड़ा पराठा हो मतलब ऐसे कुछ जो तकस्या जो नाम है मेरी बेटी के नाम से और यह मेरी बेटी के नाम से अभी तक चल रहा है ऐसे भी यह लड़की तो भी लग होती है अब कोर भी घरवाले अगर इतना जादा वो नाम ही उस पर रहा है तो बहुत बड़ी बात है यह आईडिया मुझे मेरी बेटी नहीं दिया गाँ और घर पे जागे जैसे परांटा खोला तो बेटी कहती है तो पपा चोटा सा परांटा है बड़ा क्यों नहीं बनाते उस जिन से फिर हमने बड़ा प्रांठी की शुरूबात की वह रहा कि स्टार्ट अप को यह स्टार्ट करने का सबसे बेस्ट इनिसीटी हो था कि भी अपनी लड़की नहीं बता है और लड़की के नाम भी रख दिया तो हां सर टाइमिंग हमारे साथ 7 डेज ओपन होता है तो सर अपने पास कितने ठाइब के प्राठी के मिल जाते हैं हमारे पास 50 दिल्गे मेंरी बीटी की तो सरुल्में होना बीदर घन डाना है और 30 सीस की पराठी बनते हैं 2 पूर एक्से सैइज अंदे हुद लग बंग 800 ग्राम का होता है उसमें तो लोगो के लिए अराम से वह खास और जो फुल साइज है उसमें तीन लोग अराम से खा सकती है और हमारे पास पिछले पंदरा सालों से चलता आ रहा है अगर कोई पचास मिनिट में तीन प्रांटे खा लेता है तो उसे एक लाग रुपे का नगत ही नाम दिया जाएगा और जिंदगी पर के लिए खाना फ्री प्रांटे खाने पर एक लाग रुपे का नगत अब तक किसी ने खाया भी हो हाँ अभी तक दो लोगों ने नाम जीता है एक अपने रोगता के पास ही बैसवान गाओं है वहां से एक बंदे ने जीता है आज से पांस साल पहले और उन्होंने सर कितनी देर में खतम कर दिया जो अश्वनी है वो दो नॉर्मल है आप जैसे और हमारे जासा जो एंपी से आये थे वो लगबग 180 किलो बजन का बंदा था अभी सर वो फ्री में खाने आते हैं नहीं कभी में लवे कर बार तो कभी-कभी आता है दो-3 साल में एक बार जो अपने रोह तक से है वो आ जाता आप 49 में खा लेना तो भी नाम के एकदार हो गए हो जाते हैं मर पस लोग कंपेटिशन के लिए डेली एक तो एक तो जरूर आता है लेकि आज तक जीतने वाले दोई लोग है और सर कितने लोगों ने ट्राइग किया होगा मतलब बहुत लोगों ने किया है आज भई हम भी अब देखेंगे कि कैसा क्या है कितना बड़ा तवा है उस चीज के लिए वियाब बने रहना तो यहाब अपने कुछ वाहिसाब है यह सब अपना खाना एंजोए करें पराठे को तो इनसे थोड़ा आइडिया लेते कि इनको कैसा क्या लगा तो भाई साब आपको यह अब आई जाते हैं सबसे फुलस फैंट यहां का अब तक क्या है बड़े पूंटेगा सारे बाई कठों खा लेते एक थाली में खाने इसे बाई तारा बड़ता है यह यह जब से नमस्कार बाई सुब आपको यह परांठा वगरा कैसा लगा परांठा बहुत अच्छा कि अब दो डाई मेने से यह रेस्टोरेंट नया खुल आ है जब से डाई मेने से खुल यह युदि आ जुक आपके बाद महां पांच मीं छथी बार आचुके यह पर जब इंड़ा परांठा अच्छा अचा अब ले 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 लेते हो या फिर कोल डूर्ड रिंक लिए ले ल वड़ा ले लो अगली बार गोभी वड़ा ले लेना टेस्ट टेस्ट करते करते आएगा पड़ आप अलग जाए कुन सा स्वीच अशा ट्रेस्ट है तेस्ट में पांच देन जी बी को बादना मिले चार दोस्ती घठे हों चलो करथा जेक्शन और एक प्राथा में कितने जनो जाना है मैं तो बैसे काफी कन्फ्यूज हूं क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा वैरैटी है तो वैसे आलू-प्याज या फिर आलू-गोभी मेरको ज्यादा पसंद है पर मैं देखता हूं और यहां पर आपको वैसे चाय कोफी लस्टी अगरा भी मिल जाएगी और वैज बर्गर वगरा है नूडल्स बगरा भी हैं तो आप अपने ही साफ से ओडर कर देना हम जाते हैं स्पेसल मिक्स वैज पराथा और यह एक्स्ट्रा लार्ज है 570 तो भाई यह वो तवा है जि यह देखो यार कितना माल मेटरिल लगया इसके अंदर अरे वाइब इसमें बाई तीन चर बार सब्स जी वन जाए इतना माल मेटरिल चला गया है यह वह ना बड़ा मुमोज है अरे वाई यार महनत काफी लगती वाइस में यह काफी बड़ा साइज है आपको वीडियो में मैं क्या पता है कि ना बड़ा ना लग रहा हूँ पर यह बहुत बड़ा साइज है वाइब ब्योलन भी काफी बड़ा है बेलन का साइज गर आप देख सकते हो और फिलिंग इसमें बिल्कुल पूरी है आप यह निकाद अगते कि इसमें कम है क्योंकि आपने देखा हुआ कितना ज्यादा मैटियर इसमें डाला गया था देखिए यार काफी बड़ा साइज है और इसका साइज लगबग दो हुट के करीब है अरे बाफ यह टेक्निक है तो आर देखो यार तवा कितना बड़ा है तवा भी करीब धाई फूटका होगा और यह पराथा लगबग दो हुटका है यह कितना बड़ा साइज है यार इसका भाई जो यह बड़ा पराथा इसको बनने में लगबग 5-7 मिनिट लगती है इसमे तो कितनी देर में पलटा जाएगा लगबग 1 मिनिट के करीब इनों ने रखा यह बड़े-बड़े ओजार इस्तमाल किये जा रहे हैं अब ही थोड़ी फ्लेम हाई कर दी रही है तक यह जल्ड़ी पके तो बाइद आप देख रहे होगे यह बड़ी तेल लिए यह देसी घी इसमें देसी घी यूज किया जाता है एक साइड से यह प्रिपेर हो चुगा है एक साइड यह तैयार है बिल्कुल अब इसमें दूसरी साइड है भाई लगाए जाएगा प्लेट भी कितनी बड़ी यह इसका साइज लगगा 32 इंच के करीब है तो दोस्तो अपना पराठा आ चुका है अभी इसकी टेस्टिंग के बारी है यह बिल्कुल प्रोपरली फिल्ट है आप देख सकते हैं कहीं वी एक भी पार्टी इसमें ली जूटा है अभी इसको टेस्ट करूहामें कि यह कैसा क्या लगता है अभी राइती कि असाथ लेते रुका नी जारा यह हरायता बाइ बहुत बड़ी है आप अपने हिसाब दे कस्टुमाइज भी करवा सकते हो कि आपको ज्यादा स्पाइसी चाहिए या नहीं तो यार मुझे ये काफी सही लग रहा है तो जहां डे ट्राइगा रहे हैं कि अभी क्या रिवी होगा फुल स्पाइसी है भाई फुल स्पाइसी है प्रोपर दे कूकड है तो यार भाई हर बाइट में अलग टाइप का सा अननदार है वाई बिलकुल और मैं तो आपको कॉंगा कि मिक्सवेज इखाना वैसे मिक्सवेज काफी बढ़िया है और हमारे चैलेंज रहेगा कि हम तीनों इसको निप्टा भी पाएंगे या नहीं पनीर, आलू, बंधगोवी, गोवी, मिर्ची, और मटर दोस्तों आपको तो पता ही है अपन चाय के कितने ज्यादा शोकेन है अब ही मोगवाई जाएगी चाय तो यह बड़ा पराठा था आदा काता मुआ अबने तब चाय ओडर करें क्योंकि ज्यादा अथन दीना हो जाए तो अभी भाईया को बुलाते है और चाय ओडर करते हैं भाईया अब तो मरेक निशए है कि अ को दोस्तों निशाए ब्या चुकि और ये देखिए हमने कितना न इप्टा दिया है आपको आप देख सक्कते हो किसना सा बचा यह बड़ी कितना बचाना वं ऐखाओ इसको भी दो मींट ना दो में तो नहीं है कि जल्दी निफ्टा देगे हैं कि देखा वाई हमने अपना चैलेंज लिया था पुचास मिनट से पहले एक प्रा थार युप्टारा तीन बंदों ने अब अब ने किसा बीस मिनट मिला तो इस हिसाफ देखा जया तो हम चैलेंज जीच चुके हैं आप भाईया को कमेंट करे जो कि शुके जनम में दूद मिला तो इसको निफ्टाइब काफी सही है यह घर के जैसी चाई बिलकुल तो दोस्तों यह प्राठा देखा भी कितना सा बचाय बिलकुल अभी इसको निप्टाई में जल्दी खाली सालिक इसाथ मिलेंगे आपको आप देख सकते हो कितना सा इसको उम्हाली कर देंगा अब यह अब यह अपने फ्रेंड्स को अगरे साथ यहां पर एंज्य कर क्योंकि यह काफी अलग चीज है यह पराठा तो वही पराठा टेस पर यूनिक चीज है थोड़ी बड़ा प्राठा फोटो की चो रील बनाओ अपने मजे लोग हो दोस्तो मैंने अबाजी में बोल तो लिया था पर भाई यह से कटम ही नहीं हो रहा तो इतना सा बचा अभी है पर इसको हलका फुलका सोच रहें कि लिफ्टाई देंगे तो यह कुछ पराठा सा यार यहां का एक्स्पिरेंस हमारा तो काफी बढ़ी आ रहा तो यहार इसी सब के सब्सक्राइब जरूर किजिएगा बहुत बहुत नहीं वादा से जय हिंद जय भारत